नमस्कार कमर दिम भर में आपका स्वागत है, मैं हूँ शिवेंदर शुकला सावन लगने के बाद ही धार्मिक त्योहारों का सिलसला शुरू हो जाता है और इसी प्रम में विभिन ने तीज त्योहार भी बनाये जाते हैं यह यात्रा साथ दिनों तक चलेगी जिसमें पैदल यात्रा में बड़ी संख्या में लोग शामिल हैं अपने पारपरिक वादियंत्रों और गीत भजनों के साथ बड़ी हुथसा से यात्रा संपन की जाएगी रगुना शर्मा ने जानकारी देते हुए बताये कि उन्होंने पिछले वर्ष से यात्रा शुरू की थी जो कि लगातार हर वर्ष जारी रहेगी यहां से लगवक करीब साथ आठ दिन लगेंगे चित्कूर तक के लिए यात्रा है यह गाओं की सुक सम्रद्धी के लिए जन मानस के बिकास के लिए और लोगों में हमारे यहां पिछले वर्ष भी हमारी यात्रा हुई थी जिसका यह परणाम हुए कि इस वर्ष हमारे यहां के तीन बच्चे नौकरी में चैने थुगे हैं तो इसी प्रकार हम इस वर्ष से काम ना करते हैं कि हमारे गाओं के हर घर में एक बच्चा कम से कम सर्विस में हो और जब भविस्थो सभी का और जब गाओं में सभी के घर में एक बच्चा सर्विस में होगा और बच्चे पढ़ेंगे तो आपने याप उनके घर का विकास सुझाइगा और वो किसी के मोहताज नहीं रहेंगे इस प्रकाल इस उद्देश को लेकर गाओं में कोई बिसंगतिया ना हो गाओं में कोई परेषानी आ हो रोगबाधा ना हो इसके उद्देश से लेकर पिछले वर्स से हमने यह यात्रा चालू की है यह दूसरे वर्स मेरी यात्रा मिकाली जा रही है जो भग राजन माता मंदर से चितगूर भाम तक प्यादर सारे लोग जाएंगे और लगवक्चार फान से लोग हमारे चितगे लोग जा रहे है खबर दिल भर में इस बुलेटिन में फिल हाले लिखना ही नमस्कार हा मा कैसी है बोर हो रही है विचारी अच्छा तुझे याद है ना तेरे पिता जी का रिटार्मेंट है तो तु आ रहा है ना नहीं मा आज एक बहुत इंबोर्डेन मीटिंग है लेकिन बिटा नहीं बिल्कुल पॉसिबल नहीं मैंने यापाऊंगा बेटा शाम को चलते हैं गूमने डादो के ओफिस का आखरी दिन माथुर जी अब तो अराम से कटेगी चिंद की हाँ क्यों नहीं माथुर सापका एक अई तो बेटा है वो मेरे साथ नहीं रहता ओती जरूर आई है लेकिन दो एक दिन बाद वो भी चली जाएगी शाम को गुमने चलेंगे बेटा बाबु जी पहुंच गये दादू आपका ही नाम है इया है और जैंखर जय जयं percentage है आ च उर इ Сам झाई। माया अबस्साली बह का एक वहको पढ़ा आ बंधन बंधा है ये एक ऐसी डोरी से तूटेगा न चूटेगा किसी भी दूरी से ऐसा रिष्टा है हमारा ये वादा है हमारा प्रिया चूट टूटेगी